यादव जी बिल्कुल, आपकी जो समस्या है ना वही तो हर किसी की समस्या है। मैथमेटिक्स की वजह से ही बहुत सारा चीज़ रुक गया है। हाँ, गणित नहीं आती, नौकरी नहीं मिल रही, वैकेंसी क्लियर नहीं हो रही है, शादी भी नहीं हो रही है, आगे कुछ प्रोग्रेस नहीं हो रहा है ना। ये मैं ऐसा क्यों बोलता हूँ बार बार शादी वाला, क्योंकि आप लोग खुद ही बोलते हो, पूछते भी हो, तो भाई ये आप लोगों का फेवरेट टॉपिक है, मुद्दा है, इसलिए मैं इसको लेके चलता हूँ। प्रियंका राज, ए के, अशोक, रबिता, समीक्षा, अंजलि, प्रियापाल, लाइव गॉड, वर्षा, सोनम, सब जुड़ गए हैं। अब हम नाम वाम नहीं बोलेंगे, आगे चलो काम करते हैं, टाइम नहीं है अब ज़्यादा, नो टाइम। चलो तो इसका आंसर कोई बताएगा? जो क्वेश्चन स्क्रीन पे दिया हूँ इसका आंसर बताओ फटाफट। चलो जल्दी करो, पूरी फौज आ गई है, कोशिश कर लो भैया। हाँ, मन के हारे हार है और मन के जीते जीत। बिल्कुल कभी मन से हार नहीं मानना कि आपको गणित ना आएगी। दुनिया में ऐसा कोई काम है नहीं कि जो इंसानों ने करना दिखाया हो, और मुझे लगता है कि आप ही इंसान ही हैं, शैतान तो है नहीं ना इंसान के रूप में, तो फिर आपको क्यों नहीं आएगा, दौड़ के आएगा। शुक्ला जी कमेंट आ रहा बाबू, चलो अब ज़्यादा नहीं। एलसीएम निकालोगे 125 और 35 का। देखो भैया एलसीएम का मतलब होता है वो छोटी से छोटी गिनती जिससे ये दोनों कट जाए, तो वो होगा पाँच। कितना आएगा? ओ पाँच एलसीएम नहीं होगा कदों, एचसीएफ होगा। क्या होगा? एचसीएफ होगा। पहले तो एलसीएम निकाल लो 125 और 35 का। 125 और 35 का क्या निकालोगे? एलसीएम। तो भैया हो निकाल लो ना बाबू, पाँच से काटो, पाँच दूना दस, पचम पच्चीस, पाँच सत्ते पैंतीस, पचम पच्चीस, पाँच से काटो सात, तो पचम पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस सत्ते कितना होगा? एक सौ पच्चीस सत्ते कितना होगा? आठ सौ पचहत्तर होगा उमेश शुक्ला। ठीक है देखो, तो 125 का सात में गुणा करो, 125 का सात में कर लो, चाहे तुम एक काम करो पच्चीस का पैंतीस में कर लो, वो तो वही बात हुई। सात से करो, सात पच्चीस पैंतीस, भाई रुक जाए एक मिनट, बिल्कुल मुझे भी लग रहा है यही होगा। ठीक है आठ सौ पचहत्तर ही होगा, आ, ऐसा मुझे भी लग रहा है। आप लोगों को देखो यार गुणा भाग तो आना ही चाहिए। सात से गुणा करेंगे, सात पच्चीस पैंतीस, सात दूना चौदह, तीन सत्रह, हासिल आया एक, सात एक कम सात एक आठ। तो इन दोनों का जो एलसीएम होगा आठ सौ पचहत्तर आएगा। कितना आएगा? आठ सौ पचहत्तर आएगा।
और हंड्रेड और पचास ज़ीरो फिफ्टी, इसका दोनों का जो एच सी एफ होगा भैया, मैक्सिमम जो बड़े से बड़ा नंबर जिससे ये दोनों कट सकें, तो वो पचास आएगा बाबू। कितना आएगा? पचास, क्योंकि पचास से बड़ी कोई ऐसी संख्या नहीं है जिससे ये दोनों कट जाएं, तो ये आएगा पचास। इस तरह से आपका आंसर इतना आएगा, लेकिन ये फाइनल नहीं है एक प्रकार से। हम्म, इसे आप उत्तर लिखने के पहले सिंप्लीफाई भी कर सकते हो या फिर ऐसे भी छोड़ सकते हो जैसे भी कंडीशन रहे। आ, लेकिन एक चीज़ और समझो, हम्म, अगर ऐसे क्वेश्चन दिया है जो भी, तो ऐसे लिख दो, ठीक है, इसको कुछ ना करो, कोई सिंप्लीफाई करने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहते तो यहाँ से भी कर सकते थे, हाँ, ऊपर से, समझ रहे हो ना। मिस्टर आई लव यू, नाम थोड़ा अच्छा सा रख लो ढंग से, तुम्हारा नाम बोलेंगे तो कोई दूसरा चिढ़ जाएगा। हाँ, इनका नाम ही है, क्या नाम है मालूम है? आई लव यू इनका नाम है, बाकी इनका और कोई नाम नहीं है। चलो चेंज ना होगा तो ब्लॉक कर दो भाई, हाँ, नहीं तो करने दो इनको, टेंशन मत लो, ना नाम बोलो ना इनका कमेंट बोलो। चलो आगे देखो, ये हो गया, बिल्कुल ना बदलो, कोई दिक्कत नहीं है। इनका मतलब है कि कोई मैडम वैडम पढ़ाएगी तो आई लव यू बोल देगी, तो इनका काम हो जाएगा। हाँ, इनका यही मतलब है। तो चलो, हो सकता है तुम्हारा मतलब कभी पूरा हो जाए कहीं से। अच्छा एक बात और बताओ, ये थोड़ा सा अलग है ना क्वेश्चन, हम्म, आप लोग अब कर लोगे ना इस टाइप में कि नहीं कर पाओगे? देखो यार, अगर गणित सीखना है तो हर चीज़ स्टेप बाय स्टेप लेके चलना जरूरी है और समझ सोच के भी चलना है। ये नहीं कि बस सुबह उठे गणित में लग गए, हर समय गणित में लग गए, नहीं, ऐसे काम नहीं चलने वाला। जो हाय बाय करे उसे हटा दो भाई, कमेंट से तुरंत हटा दो, देर ना करो। चलो अगला है सात जीरो बहत्तर, यानी और एक ठी अमा है पंद्रह, और एमा है पचासी, और ये है कितना बारह। चलो बताओ इनका एलसीएम बताओ कितना आएगा, जल्दी करो सभी। अवधेश जी बताओ इनका एलसीएम बताओ सभी बच्चे, जल्दी करो, उसके बाद फिर हम आगे बताते हैं। बहुत सारा टॉपिक है, बहुत कुछ पढ़ना है गणित में, हाँ बहुत कुछ पढ़ना है बेटा। अवधेश अगर पढ़ाई कर लोगे ना, जी एफ बी एफ सब मिलेगा तुम्हें, हम्म, शादी भी हो जाएगी एक अच्छी सी परी से। नहीं पढ़ोगे ना तो ऐसे कमेंट में ढूंढते रहोगे ज़िंदगी भर, मिलेगा नहीं कहीं कुछ। बस बन जाओ बन जाओ तुम बोलते रहोगे, कोई बनेगा नहीं। लेकिन अगर तुम कुछ कर जाओगे ना तो तुमको पकड़ पकड़ लोग बनेंगे, नहीं बन जाओ यार।
चलो इसका मैंने आपसे आंसर पूछा है, कोई बताया? हरेंद्र बता रहे हैं, ठीक है। आयुष, LCM of 72 and 85, तो 72 एंड 85 का निकाल लो। उसके बाद क्या करोगे, 15 और 12 का, भाई किसमें स्याही पड़ी थी कुछ मालूम नहीं है, दोनों चल रहा वैसे। अब देखो समझो यहाँ पे भाई, देखो आप वो कमेंट का रिप्लाई कर लीजिए, आप यहाँ पे बार बार वो टेलीग्राम का लिंक वगैरह ना दीजिए। हाँ मिस्टर एडिटर, मैं लिंक ऊपर पिन कर दिया हूँ मैसेज में। चलो आप कमेंट का रिप्लाई कर लीजिए पुराना वाला, इसको मत करिए, ठीक है। कितना आएगा एलसीएम करना है इन दोनों का भैया। देखो ये सम संख्या है, ये विषम संख्या है, इनका एलसीएम बहुत रियर केस में निकलेगा, बहुत लंबा चौड़ा निकलेगा। यहाँ पे समझो इनका एलसीएम अगर हम निकालें तो यहाँ पर देखो आपके सामने ही आ रहा है, ये दो से कटेगा जब तक काट लो छत्तीस आएगा एट्टी फाइव, दो से काट लो अठारह आएगा एट्टी फाइव, फिर दो से काट लो नौ आएगा एट्टी फाइव, ऐसे उतारते जाओगे। तीन से कटेगा बच्चा, तीन दूना छः, ये साल मैं क्या बताऊँ, इसको सॉल्व कर सकते हो लेकिन ये होने वाला नहीं है ऐसे, तीन से नहीं कटेगा ये, ये सॉल्व नहीं होगा। तो और आगे क्या करो इसको और भी काटते जाओ जब तक कट रहा है। आप देखो अगर इसको हम शॉर्टकट में आपको बताना चाहते तो ऊपर से ही आप कर सकते थे, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे से संबंधित है नहीं, तो इनका जो एलसीएम होगा इनका गुणनफल ही होगा, ठीक है। इनका दोनों का गुणा कर लो तब हो जाएगा। बात समझ में आ रही ना? तो बच्चा गुणा कर लो किसका, सेवेंटी टू का एट्टी फाइव में मल्टीपल कर लो, इकसठ बीस आएगा, ठीक है। गुणा करना तो सबको मालूम है। हाँ बिल्कुल बच्चा वाला क्वेश्चन है ये, है तो ये बच्चा वाला ही, लेकिन जिनको नहीं आता ना उनके क्या क्या होता है तुम्हें नहीं मालूम है। कितना आएगा, sixty one and twenty, LCM कितना आएगा, सिक्सटी वन एंड ट्वेंटी हो गया। और नीचे जो एचसीएफ है वो भी आप लोग कर लोगे, मैक्सिमम नंबर क्या हो जाएगा भैया, एचसीएफ तीन हो जाएगा, तो बटा क्या आएगा तीन, क्या आएगा तीन, तो ये इकसठ बीस नीचे तीन, ये उत्तर होगा, अभी भीगा है। तो एक बात मुझे ये बताओ, आप लोग ये सीख गए कि नहीं, सभी बताओ।
आप कर लोगे ना? इसी तरह से आप लोग एच सी एफ भी कर लोगे, लेकिन अब इसमें एच सी एफ ऐसे नहीं करने वाले हैं। चलो अब थोड़ा सा एक अलग टॉपिक आपसे डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि आप गणित पढ़ने आए हो तो भैया गणित में सब कुछ पढ़ना होता है। हाँ, जो लोग काफ़ी हाई फाई वाले हैं उनसे भी थोड़ा सा बात कर लें। तो ये बताओ बच्चा लोग, आप अब इसके अलावा भिन्नों का जो एच सी एफ है वो तो आज नहीं करवाएंगे, अब कल करवाएंगे। आप मुझे सभी लोग ये बताओ कि साइन 45 डिग्री का मान क्या होता है त्रिकोणमिति में। चलो थोड़ा सा ऊपर बढ़ते हैं। साइन 45 अंश का मान क्या आएगा, जल्दी करिए बताइए। अब ये टॉपिक आगे कल इसके पढ़ेंगे, आज इसमें कुछ और पढ़वा रहे हैं, इसको पढ़ो ध्यान से पहले। साइन 45 अंश का मान क्या होगा, अब ये इस पार्ट से संबंधित नहीं है, ये मैं वैसे एक्स्ट्रा करवा दे रहा हूँ बीच में, इससे कोई मतलब नहीं उस पार्ट से। चलो ये मत सोचना कि ये तो डायरेक्ट इसमें कहाँ से आ गए। मीनाक्षी जी कमेंट आ रहा है, अमित तुमको पता है तो तुम्हें पता ही रहेगा वो। हाँ हाँ, तुम अंदर ही अंदर जानो, किसी से मत बताना। देखो मैंने एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछा, इसका आंसर कोई नहीं बताया। टेक्निकल लौंडा एक है वो बता रहा है, वो भी गलत है। ये मैं जो वर्ड मुंह से बोलता हूँ ना, ये इनका नाम है, आप देखो कमेंट में आ रहा है, मतलब जो बोले वो बेकार है। ऐसा ऐसा नाम रख के आएंगे ना, इनका नाम ही ना लो, इनका सीधा है तो ब्लॉक कर दो या तो इनका नाम ना बोलो। प्रियंका ठीक है, प्रतिभा गलत है। देखिए साइन पैंतालीस अंश का जैसे मैंने आपसे मान पूछा, वैसे आपसे अगर मैं साइन तीस अंश का पूछूं तब भी आप लोग कर लोगे? क्यों भैया कर लोगे ना? इसका एक तरीका होता है, वो मैं आप लोगों को कहूँ तो बता दूं। साइन साठ अंश, साइन जीरो डिग्री, साइन नब्बे डिग्री, ये सारी चीज़ें आपको क्या करना होता है, याद करके चलना होता है, समझ करके। कैसे समझना है मैं चलो एक शॉर्टकट में सब बता देता हूँ। बच्चा इसका जो मान आएगा बाबू वन अपान अंडर रूट दो आएगा। कितना आएगा? वन अपान रूट टू आएगा। जिनको नहीं पता वो नो लिख के कमेंट करें या ओ नो, हम जान जाएंगे कि आपको नहीं पता है। बेगम जी आ गई आप? चलो ठीक है, अच्छी बात है कि आप आई तो कम से कम। देर लगी आने में तुमको, लेकिन शुक्र है कि तुम आए तो। चलो आप ही का तो इंतजार था। पीछे हो गया कहीं।
देखो समझो, जिनको नहीं आता मैं बता रहा हूँ। इसका मान एक बटा दो होगा, इसका मान अंडर रूट तीन होगा, इसका मान ज़ीरो होगा, इसका मान वन होगा। लेकिन ये होता कैसे है? आप कहोगे ये लफड़ा याद कौन करेगा? याद नहीं करना है, तुम्हें समझना है। एक मिनट समझ लो, कभी भूलेगा नहीं, इसको याद करना नहीं है। सारी लंका जल गई, इनको ये नहीं पता कि लड़ाई काहे हुई थी। हाँ, इनको ये नहीं पता कि काहे लड़ाई हुई थी। देखो कितना देर से मैं चिल्लाए जा रहा हूँ, कितने बच्चे पढ़ लिए, कितने पास हो गए, कितनों की शादी हो गई, हाँ, कितने अपना काम में लग गए हैं, इनको अभी ये नहीं पता कि पढ़ क्या रहे हैं। चलो तो अब हम आपको बताएंगे कि कैसे आप इन्हें निकालोगे, मतलब समझोगे कैसे, याद नहीं करना है आपको, समझना है। सबसे पहले आप अपना हाथ जो है सही कर लीजिए, पेन ले लीजिए, कॉपी ले लीजिए, हाँ, नाक वाक पोंछ लीजिए अगर निकल रही तो, फिर तैयार हो जाइए। देखिए इधर, इधर साइड में क्या लिखोगे बच्चा, इधर साइड में लिखोगे साइन, यहाँ पर तुम क्या लिखोगे, ज़ीरो डिग्री, यहाँ पे, यहाँ पर लिखोगे तीस डिग्री, क्योंकि ये थोक रेट में निकलेगा, पैंतालीस, साठ और ये नब्बे, ठीक है, थोक रेट में निकलेगा, मतलब इकट्ठा निकलेगा सारा मान। जैसे समोसा निकलता है ना पकौड़ा कराही से, तेल गर्म हो जाता है, इकट्ठे डाल देते हैं, छान छान निकालते हैं, उसमें एक एक नहीं निकालते कि एक एक समोसा डालेंगे एक एक निकालेंगे, ऐसे दुकान नहीं चलती। वैसे यहाँ पे हम क्या करेंगे, थोक रेट में निकालेंगे। देखो समझो, अब हमें क्या करना है, साइन जीरो का मान निकालना है। क्या करना है, साइन जीरो का मान निकालना है। तो हम क्या करेंगे बच्चा, इनके नीचे नंबरिंग करेंगे, ठीक है। नंबरिंग मतलब इनके नीचे जीरो से लेकर के चार तक गिनती लिख दो, अब सब मान आएगा, इकट्ठे आ जाएगा, सारा मान एक साथ आएगा। देखो चल नहीं रहा का ये बच्चा, इनके नीचे नंबरिंग करेंगे, ठीक है। नंबरिंग मतलब इनके नीचे जीरो से लेकर के चार तक, यानी हम बोल लेते हैं, मुझे भी लग रहा है। चलो नंबरिंग करने के बाद सबको चार से भाग करोगे। ये स्टेप है, देखो दौड़ के अभी आ जाएगा, आप चाहो ना परीक्षा में इसे चुटकियों में कर सकते हो, समझाने में थोड़ा टाइम लगता है। उसके बाद इनको सिंप्लीफाई करोगे बबुआ, तो ये जीरो आएगा, ये वन अपान फोर ही रहेगा, ये लौंडा कट पिट के वन अपान टू आ जाएगा, ये थ्री अपान फोर आएगा, ये वन आएगा। लास्ट टाइम में क्या करोगे, सबके वर्गमूल कर लोगे। हाँ, सबके वर्गमूल कर लोगे बस हो गया। तेल गरम हुआ, माल डाला कि पकौड़ा निकला। अब इसका क्या हुआ, इसका वर्गमूल जीरो का जीरो, वन का वर्गमूल वन, टू का फोर का two, one upon two, one का वर्गमूल वन, टू का वर्गमूल निकलेगा नहीं, बेचारा फंस गया अंदर में। थ्री का वर्गमूल निकलेगा नहीं, फोर का दो हो जाएगा, इसका वन। देखो आ गया थोक रेट में ना, हाँ आ गया कि नहीं बच्चा? अमित कुमार आया? राज पटेल जी बहुत बहुत बधाई हो बर्थडे की आपको। हाँ खूब खुश रहो, तरक्की करो, शादी हो जाए तुम्हारी सबसे पहले। चलो देखो, साइन जीरो का मान जीरो, साइन तीस का मान एक बटा दो, साइन पैंतालीस का मान एक बटा रूट दो, साइन साठ का मान, ओ गड़बड़ा गया का यार इसमें कुछ, नहीं नहीं सही है सही है सही है सही है, उधर जो लिख रहा था वो गड़बड़ था मुझे लग रहा है। साइन साठ का मान रूट तीन बटा दो और नब्बे का मान वन। मिला लो जिनके पास त्रिकोणमिति की किताब है, जिनके पास त्रिकोणमिति की किताब है मिला लो, नहीं कहीं सर्च कर लेना गूगल पे, what is the value of sine sixty, सब आ गया। इस तरह से आप क्या करोगे, काश वाला भी निकाल लोगे। बताएं कि ना बताएं, बताओ। ये बच्चा मुझे पता है ये इसका बर्थडे बर्थडे कुछ नहीं, बहुत गधा है ये, एकदम निकम्मा टाइप का ये। ये रोज कुछ ना कुछ नया नया मैटर लेके आता है जिससे लोग पढ़ाई छोड़ करके इसके कमेंट पे आ जाएं। कुछ नहीं है मुझे मालूम है, खतरनाक लड़-, लड़का है ये। चलो अब मैं पूछूंगा और तुम बताओगे, ना बताओगे ना तो फिर लात खाओगे। अब मतलब समझ गए कि नहीं? अब कहोगे ऐसा नहीं बोलना चाहिए आपको क्लास में, बोलना नहीं चाहिए, लेकिन जो यहाँ हमारे यहाँ पढ़ने आते थे ना उनको मालूम है। चलो इसका मतलब कुछ और होता है, तुम समझोगे कुछ और। अब चलो बताओ, साइन पैंतालीस का मान, साइन पैंतालीस का मान कितना आएगा, जल्दी बताओ। चलो साइन पैंतालीस का मान कितना आएगा, निकल लो यहाँ से, जिसका बर्थडे है, सालगिरह है, जो कुछ है सब लेके निकल लो यहाँ से। चलो don't disturb. हाँ ठीक है, है तो अब हो गया खत्म, जाओ मनाओ, यहाँ डिस्टर्ब ना करो, निकल लो। मैंने क्या पूछा, साइन साठ का मान क्या होगा, नहीं पता है, मत बताओ। अब ये क्या करेंगे, सब लोग इनको बर्थडे विश करेंगे तो ये सबको thanks बोलेंगे, मतलब हम बैठ के आलू छीलें, अब हम पढ़ाएं ना, इनका ये मतलब है। हाँ क्या बताऊं मैं, रुक जा, इसको मैं पकड़ के ब्लॉक कर रहा हूँ एकदम परमानेंट। चलो देखो यहाँ पे समझो, आ, मैंने क्या पूछा आपसे, जो पूछा वो तो तुम बताए नहीं। अब साइन का मान निकालेंगे, जीरो, तीस, पैंतालीस, साठ, नब्बे, ठीक है समझो।
भाई बर्थडे वाला गया, आप विश ना करो, नहीं ब्लॉक कर देंगे तुरंत। आप क्या करोगे, वन से लेकर के फोर तक उसमें गिनती लिखे थे ना, वन से लेकर फोर तक की गिनती लिखे थे ना। अब क्या करोगे बच्चा, अब तुम इसमें फोर से लेकर के जीरो तक गिनती लिखोगे, मतलब उल्टा करोगे, उल्टा। जैसे इसमें वन से शुरू करके फोर, जीरो से शुरू करके फोर तक गए थे, वैसे इसमें तुम इधर से जीरो से शुरू करोगे, zero one two three four. दूसरे स्टेप में सबसे चार से भाग करोगे सबको, ये सबको क्या करोगे, चार से भाग करोगे। ये चार से भाग करके इनको सिंप्लीफाई कर लो, वन आया, ये तीन बटा चार ही रहेगा, ये वन अपान टू हो जाएगा, वन अपान फोर रहेगा, ये जीरो हो जाएगा। सबके वर्गमूल कर लो, सबके वर्गमूल कर लो, एक का वर्गमूल एक, अंडर रूट तीन और चार का वर्गमूल दो, एक बटा दो, एक का वर्गमूल एक हो जाएगा, दो का वर्गमूल अंडर रूट दो होगा, एक का वर्गमूल एक, चार का वर्गमूल दो, जीरो का जीरो। कोई पूछेगा बता देना। कॉस जीरो अंश का मान वन, कॉस तीस अंश का मान रूट तीन बटा दो। याद कर लो कंपेयर करके, जो कॉस तीस का होता है वो साइन साठ का होता है, ठीक है। बच्चा हो बाबू हो,
देर लगी आने में तुमको, शुक्र है कि तुम आए तो।
किसको? लाइट को। लाइट चली गई और किसी को नहीं बुला रहे।